Hello students, welcome to bio class. आज हम लोग को ह्यूमन digestive system पढ़ना है। इसके पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। आज ह्यूमन digestive system पढ़ना है कि किस तरह से ह्यूमंस में फूड का डाइजेशन होता है। तो ह्यूमन में डाइजेशन पढ़ने से पहले सबसे पहले हमें digestive system जानना ज़रूरी होगा कि digestive system में ह्यूमंस में कौन-कौन से ऑर्गन आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं digestive system ऑफ ह्यूमंस। तो digestive system में सबसे पहले माउथ से एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर यानी कि ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर माउथ से स्टार्ट होता है। आप देख रहे हैं डायग्राम में देख सकते हैं, माउथ से एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर शुरू हुआ है जो oesophagus, stomach, small intestine, large intestine और एंड में एनस तक जा रहा है। इस पूरे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं एलिमेंट्री कैनाल। पूरा जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है माउथ से लेकर के एनस तक, उस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर को कहते हैं एलिमेंट्री कैनाल। अब इसमें डिफरेंट ऑर्गन्स आते हैं, उन सब के बारे में हमें पढ़ना है। आप चाहें तो कॉपी में ये डायग्राम बना करके नोट कर सकते हैं। तो माउथ से सबसे पहला ऑर्गन जो है माउथ है। माउथ के बाद क्या है, फैरिंग्स। फैरिंग्स में देखिए एयर और फूड दोनों पास होते हैं फैरिंग्स में, लेकिन एयर जो होता है वो लैरिंग्स से होते हुए लंग्स में चला जाता है और फूड हमारे इसोफेगस में आ जाता है। इसोफेगस से होते हुए फूड स्टमक में जाता है, स्टमक से होते हुए स्मॉल इंटेस्टाइन में, और लार्ज इंटेस्टाइन से जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो एनस के थ्रू रिमूव हो जाता है। तो फूड इस तरह से पास होता है। और यहाँ पे आप दो तीन ग्लैंड भी देखेंगे। एक होता है सलाइवरी ग्लैंड। सलाइवरी ग्लैंड क्या करता है, नाम से पता चल रहा होगा आप लोगों को। सलाइवरी ग्लैंड से सलाइवा प्रोड्यूस होती है और वो सलाइवा हमारे माउथ में आती है। सलाइवा जो होता है हमारे फूड के डाइजेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो पहला ग्लैंड आप देख रहे हैं सलाइवरी ग्लैंड हो गया। सेकंड ग्लैंड जो है ये पैंक्रियाज है। पैंक्रियाज में आप जानते हैं पैंक्रियाटिक जूस बनता है। वो पैंक्रियाटिक जूस हमारे फूड के डाइजेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और तीसरा ग्लैंड आप यहाँ पे देख रहे हैं लिवर है। आप जानते हैं लीवर हमारे बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन जो होता है, वो सबसे बड़ा जो ग्लैंड है हमारे बॉडी का, वो लीवर है। और सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड हमारे बॉडी का पैंक्रियाज है। तो आप जानते हैं पैंक्रियाज में पैंक्रियाटिक जूस बनता है जो हमारे फ़ूड के डाइजेशन में इंपॉर्टेंट होता है। इसी तरह लिवर में एक जूस बनता है जिसे कहते हैं बाइल जूस। लिवर में एक जूस बनता है जिसे हम कहते हैं bile juice. Bile juice liver में बनता है लेकिन स्टोर होता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम कहते हैं गॉल ब्लैडर। तो लिवर में बाइल जूस बनता है लेकिन स्टोर होता है गॉल ब्लैडर में। और गॉल ब्लैडर से होते हुए जो पैंक्रियाटिक जूस हो बाइल जूस होता है वो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाता है एक डक्ट के थ्रू, जिसे कहते हैं बाइल डक्ट। तो लिवर में बाइल जूस बनता है और वो बाइल जूस आकर के गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है और गॉल ब्लैडर से होते हुए जो बाइल जूस होता है वो डक्ट से होते हुए स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाता है। इसी तरह पैंक्रियाज में जो पैंक्रियाटिक जूस होता है वो पैंक्रियाटिक जूस पैंक्रियाटिक डक्ट से होते हुए यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन के डिओडेनम वाले पार्ट में आकर के मिलता है। तो अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे कि बाइल जूस बाइल जूस का क्या फ़ंक्शन है, पैंक्रियाटिक जूस का क्या फ़ंक्शन है, सलाइवा का क्या फ़ंक्शन है, ये सभी फ़ंक्शंस अभी हम लोग पढ़ेंगे। पहले स्ट्रक्चर हम लोग जान लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो है, पतले पतले जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, ये स्मॉल इंटेस्टाइन है। आप जानते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन की जो लेंथ होती है नियर अबाउट सिक्स मीटर होती है। सिक्स मीटर या कह सकते हैं ट्वेंटी फीट होती है। स्मॉल इंटेस्टाइन की लेंथ सिक्स मीटर या ट्वेंटी फीट होती है और लार्ज इंटेस्टाइन की जो लेंथ होती है वो वन पॉइंट फाइव मीटर होती है। वन पॉइंट फाइव मीटर या फाइव फीट होती है। तो आप देख रहे हैं लेंथ स्मॉल इंटेस्टाइन का बड़ा है, तो उसे स्मॉल क्यों नाम दिया गया है? क्योंकि जो लार्ज इंटेस्टाइन की जो ब्रेथ होती है, जो चौड़ाई होती है, वो ज़्यादा होती है, तो देखने में ये बड़ा लगता है, इसलिए इसका नाम लार्ज इंटेस्टाइन रख दिया गया है। तो फ़ूड क्या होता है, सबसे पहले माउथ से जब हम लोग खाते हैं तो सलाइवा फ़ूड के साथ मिक्स होता है और वो सलाइवा क्या करता है, फ़ूड में जो स्टार्च प्रेजेंट होता है उस स्टार्च को ब्रेक करता है सिंपल शुगर में, और जो फ़ूड रहता है वो इसोफेगस से होते हुए हमारे स्टमक में आता है। स्टमक में आप जानते हैं एंजाइम्स बनते हैं, H C L hydrochloric acid बनता है। वो एच सी एल क्या करता है, जर्म्स को किल करने में मदद करता है।
स्टमक से होते हुए फ़ूड स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, उस फ़ूड का कंप्लीट डाइजेशन हो जाता है और जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन के थ्रू रिमूव हो जाता है। तो देखने में तो ये सिंपल प्रोसेस है, लेकिन एक एक करके हम लोग पहले स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, उसके बाद इसका पूरा प्रोसेस पढ़ेंगे। तो सबसे पहले माउथ से शुरुआत करते हैं। माउथ में हम जानते हैं टंग पाया जाता है। सबसे पहले देख लेते हैं डाइजेस्टिव ऑर्गन्स कौन कौन से हमारे बॉडी में है। डाइजेस्टिव ऑर्गन्स में क्या क्या आएगा? माउथ हो गया, टंग, फेरिंग्स, इसोफेगस। इसोफेगस को ही फ़ूड पाइप कहा जाता है, उसका सिंपल नेम है फ़ूड पाइप। इसोफेगस के बाद आ जाएगा स्टमक, स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर आएगा लार्ज इंटेस्टाइन। तो ये सभी क्या है, हमारे डाइजेस्टिव ऑर्गन्स हैं जो जिसके थ्रू फ़ूड का कंप्लीट डाइजेशन होता है। और ह्यूमन डाइजेस्टिव ऑर्गन्स में, ह्यूमन digestive system में तीन ग्लैंड भी यूजफुल होते हैं, थ्री ग्लैंड्स। अब ग्लैंड क्या होता है? ग्लैंड हमारे बॉडी का वो स्ट्रक्चर होता है जो जिससे कोई खास जूस या हार्मोन रिलीज होते हैं। तो ग्लैंड का अगर डेफिनेशन लिखना हो तो लिख सकते हैं, glands are those organs, glands are those organs which produce, which produce juices and hormones. तो हमारे बॉडी में ग्लैंड वो स्ट्रक्चर होता है जिससे कुछ खास जूस प्रोड्यूस होते हैं और हार्मोन्स होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं। तो ग्लैंड्स भी हमारे बॉडी में टू टाइप्स के होते हैं, टू टाइप, टाइप्स के ग्लैंड हमारे बॉडी में होते हैं। एक होता है एक्सोक्राइन ग्लैंड और दूसरा होता है एंडोक्राइन ग्लैंड। एक्सोक्राइन ग्लैंड और दूसरा होता है एंडोक्राइन ग्लैंड।
तो एक्सोक्राइन ग्लैंड में क्या होता है, इसमें जूसेस प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। एक्सोक्राइन ग्लैंड में जूसेस प्रोड्यूस होते हैं और ये जूस क्या होते हैं, डक्ट से, थ्रू डक्ट, डक्ट या हम लोग कह सकते हैं ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर को डक्ट कहते हैं। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड में जूस प्रोड्यूस होते हैं और वो जूस डक्ट से होते हुए ऑर्गन्स में जाते हैं, इसलिए एक्सोक्राइन ग्लैंड को बोला जाता है, मतलब डक्ट, डक्ट वाला ग्लैंड हम इसे कह सकते हैं, क्योंकि इससे जो जूस प्रोड्यूस होते हैं वो डक्ट से ही जाते हैं, यानी कि पाइप से जाते हैं, और एक्सोक्राइन में जूसेस प्रोड्यूस होते हैं। एंडोक्राइन ग्लैंड क्या होता है? एंडोक्राइन ग्लैंड को हम लोग डक्टलेस ग्लैंड कहते हैं। डक्टलेस यानी कि बिना डक्ट के, बिना पाइप के। तो एंडोक्राइन ग्लैंड में क्या होता है, हार्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं, इसमें हार्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं और ये हार्मोन्स क्या होते हैं, डायरेक्टली हमारे ब्लड में पोर हो जाते हैं, डायरेक्टली पोर इनटू ब्लड, ठीक है। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड क्या होता है, इसका अगर आप डेफिनेशन लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, those glands which produce juices and pour it and pour it through duct into organ. यानी कि एक्सोक्राइन ग्लैंड वो ग्लैंड होते हैं जो जूसेस को प्रोड्यूस करते हैं और उस जूस को डक्ट से हमारे ऑर्गन में भेजते हैं। इसका एग्जाम्पल हम लोग देख सकते हैं सलाइवरी ग्लैंड। एग्जाम्पल इसका हो जाएगा सलाइवरी ग्लैंड। सलाइवरी ग्लैंड हो गया, फिर लिवर हो गया, पैंक्रियाज हो गया। अब देखिए पैंक्रियाज जो ग्लैंड है ना वो एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों है, क्योंकि पैंक्रियाज में पैंक्रियाटिक जूस प्रोड्यूस होता है और वो जूस किससे ऑर्गन में जाता है, डक्ट से जाता है। इसके साथ ही साथ पैंक्रियाज में हॉर्मोन्स भी प्रोड्यूस होते हैं, आप नाम सुने होंगे इंसुलिन। तो पैंक्रियाज में हॉर्मोन्स भी प्रोड्यूस होते हैं और वो हॉर्मोन्स क्या होते हैं, डायरेक्टली ब्लड में पोर होते हैं। तो इस तरह से पैंक्रियाज एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों है। तो सलाइवरी ग्लैंड हो गया, लिवर हो गया, पैंक्रियाज हो गया, ये सभी एक्सोक्राइन ग्लैंड हो गए। अब दूसरा है एंडोक्राइन ग्लैंड।
एंडोक्राइन। अगर इसका डेफिनेशन लिखना हो तो क्या लिखेंगे? Those glands which produce hormones and pour directly into blood, यानी ऐसे ग्लैंड जो हार्मोन्स को प्रोड्यूस करते हैं और उसको डायरेक्टली ब्लड में पोर कर देते हैं। तो इसमें पैंक्रियाज आ ही गया, आप जानते हैं पैंक्रियाज दोनों हैं, एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों हैं। पैंक्रियाज हो गया, टेस्टिस हो गए, ओवरी हो गया, ये तीनों एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों हैं। एंडोक्राइन, पैंक्रियाज, टेस्टिस, ओवरी, ये तीनों एक्सोक्राइन ग्लैंड भी है और एंडोक्राइन ग्लैंड भी है। कैसे है ये भी हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो ये एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन ग्लैंड्स हो गए। तो हमारे digestive system में कितने ग्लैंड इन्वॉल्व होते हैं? लिवर, पैंक्रियाज और सलाइवरी ग्लैंड, तीन ग्लैंड हमारे digestive system में इंक्लूड होते हैं। तो सबसे पहले स्ट्रक्चर पढ़ेंगे टंग। अब टंग जानते हैं आप लोग, मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है, मसल्स के बने होते हैं। टंग पे ही आप देखेंगे स्मॉल स्मॉल इस तरह से स्ट्रक्चर होते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं पैपिला। गोल गोल दाने की तरह स्ट्रक्चर होते हैं हमारे टंग पे, आप लोग ऑब्जर्व किया होगा। इन स्ट्रक्चर्स को कहा जाता है पैपिला। इसी पैपिला पे क्या पाए जाते हैं? टेस्ट बड्स। टेस्ट बड इसको हिंदी में कहते हैं स्वाद इंद्रियां, जिससे हम लोग टेस्ट को फील कर सकते हैं। तो आप लोग जानते हैं टेस्ट भी कई तरह के होते हैं, स्वीट होता है, सॉल्टी होता है, सॉर होता है, बिटर होता है। तो टंग की किस हिस्से पे कौन सा टेस्ट हम लोग को पता चलता है? सबसे आगे वाला जो पोर्शन ये आप देख रहे हैं, टंग के इस पोर्शन पे हम लोग को स्वीट यानी कि मीठा चीज़ पता चलता है, ठीक है। और टंग के ये दोनों जो पोर्शन है, इन दोनों पोर्शन पे सॉल्टी चीज़ें, सॉल्टी फूड हम लोग को, यानी कि सॉल्ट वाला चीज़ हम लोग को फील होता है। इसके जस्ट पीछे वाला ये जो पोर्शन है, इस पे हम लोगों को सॉर यानी कि खट्टी चीज़ें पता चलती हैं। और टंग के सबसे पीछे वाला जो पोर्शन होता है, इस पे हम लोग को बिटर यानी कि तीखी चीज़ें पता चलती हैं। तो चार तरह के टेस्ट बड आप लोगों ने देख, देख लिया।
सबसे आगे होता है स्वीट टेस्ट बड, यानी कि यहाँ पे मीठा पता चलता है। इसके दोनों साइड में सॉल्टी, सॉल्टी के जस्ट पीछे दोनों साइड में सार यानी कि खट्टे चीज़ें, और जीभ के सबसे पीछे वाले हिस्से पे बिटर यानी कि कड़वी तीखी चीज़ें हम लोग को पता चलती हैं। तो ये टेस्ट बड्स हो गए हैं। टेस्ट बड्स का अगर डेफिनेशन लिखना हो तो क्या लिखेंगे आप? Taste buds are those sensory organ. देखिए सेंसरी ऑर्गन्स इसलिए कहा जा रहा है कि जिससे हम लोग टेस्ट को फील किया जा सकता है, तो ये सेंसरी ऑर्गन्स हो गया। टेस्ट और buds are those sensory organs by which we can feel the taste. मतलब हम लोग किसी भी फूड मटेरियल का टेस्ट हम लोग पता कर सकते हैं टेस्ट बड्स की हेल्प से। तो टेस्ट बड हो गए हमारे टंग पे प्रेजेंट होते हैं। तो ये टंग स्ट्रक्चर हो गया। टंग के बाद आता है फेरिंग्स। फेरिंग्स आप लोगों ने देखा होगा अभी, हमारे माउथ का जो ये पिछला पोर्शन, इसको हम लोग फेरिंग्स कहते हैं। इसी फेरिंग्स से दो पाइप यानी कि दो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जाती हैं, यहीं से डिवीजन होता है। एक होता है ईसोफेगस यानी कि फूड पाइप, ईसोफेगस को ही फूड पाइप कहा जाता है। और दूसरा जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है इसको हम लोग कहते हैं विंड पाइप यानी कि लैरिंग्स। तो फेरिंग्स से ही, फेरिंग्स से ही दो पाइप ओरिजिनेट होती है। एक होती है फूड पाइप यानी कि ईसोफेगस, और दूसरा स्ट्रक्चर होता है लैरिंग्स यानी कि विंड पाइप। तो इस तरह से फूड क्या होता है, ईसोफेगस में पास हो जाता है, और इसमें जो एयर होता है, जो विंड होता है, वो हमारे लैरिंग्स से होते हुए हमारे लंग्स में चला जाता है। और फेरिंग्स पर ही एक स्नैप लाइक स्ट्रक्चर होता है, ढक्कन जिसे हम कह सकते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं एपिग्लॉटिस। फ्लैप लाइक ढक्कन की तरह स्ट्रक्चर होता है फेरिंग्स पे। जब भी फूड फेरिंग्स तक पहुंचता है तो ये एपिग्लॉटिस क्या होता है, बंद हो जाता है। यहाँ पे ये बंद हो जाता है, जिससे फूड क्या होता है, हमारे इसोफेगस में चला जाता है और विंड पाइप में नहीं जा पाता है। तो फेरिंग से ही फूड और एयर का डिवीजन हो जाता है। फूड चला जाता है इसोफेगस में और विंड चला जाता है हमारे लैरिंग्स में। तो ये फेरिंग्स हो गया। अब इसके बाद आएगा लैरिंग्स।
फेरिंग्स के जस्ट नीचे ही लैरिंग्स सॉरी इसोफेगस पाया जाता है। इसोफेगस भी कंप्लीटली मसल्स का बना होता है और फेरिंग्स से फ़ूड कहाँ पे आता है? इसोफेगस में आता है और इसोफेगस में एक मूवमेंट होता है। इसोफेगस में एक तरह का मूवमेंट होता है। इस मूवमेंट को हम लोग कहते हैं पेरिस्टालिटिक मूवमेंट। इस मूवमेंट को कहते हैं पेरिस्टालिटिक मूवमेंट। इसी मूवमेंट की वजह से फ़ूड जो होता है इसोफेगस में हमारे पहुँच जाता है। फेरिंग से अटैच होता है एक muscle like bag like structure जिसको हम लोग स्टमक कहते हैं। स्टमक का जो शेप होता है वो जे शेप होता है। जे की तरह इसका शेप होता है स्टमक में। और फ़ूड क्या होता है इसके बाद स्टमक में, इसोफेगस से होते हुए फ़ूड हमारे स्टमक में आता है। स्टमक में क्या होता है, एचसीएल प्रोड्यूस होती है। हमारे स्टमक में अलग तरह के सेल्स पाए जाते हैं जिसको कहते हैं गॉबलेट सेल्स। तो क्या होता है, इससे एचसीएल प्रोड्यूस होती है। एचसीएल आप जानते हैं एसिड है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का नाम है ये। और इस एचसीएल का बहुत ही इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन होगा, होता है। अक्सर एग्जाम में बोर्ड्स में पूछ लिया जाता है कि what is the function of HCl produced in the stomach. Stomach में हमारे जो एचसीएल प्रोड्यूस होता है उसका फ़ंक्शन क्या होता है। तो इसका दो फ़ंक्शन होता है। फ़र्स्ट फ़ंक्शन होता है it kills the germs, it kills the germs present in the food. यानी कि हमारे फ़ूड में जितने भी कीटाणु होते हैं, जितने बैक्टीरिया होते हैं, ये हमारे उसको फ़ूड को, फ़ूड में प्रेजेंट बैक्टीरिया को ख़त्म करके हमारे फ़ूड को सही बनाता है। तो पहला फ़ंक्शन हो गया कि it kills the bacterias या germs present in the food. दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन होता है, एक एंजाइम पाया जाता है हमारे स्टमक में जिसका नाम है पेप्सिनोजन। पेप्सिनोजन एक एंजाइम का नाम है और ये इनएक्टिव स्टेट में होता है, इनएक्टिव स्टेट में होता है। जब एचसीएल इस पेप्सिनोजन एंजाइम से मिलता है तो ये पेप्सिनोजन एंजाइम जो होता है पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। एचसीएल जब क्या होता है पेप्सिनोजन से रिएक्ट करता है तो पेप्सिनोजन क्या होता है पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। और पेप्सिन क्या है, इसका एक्टिव स्टेट है, ये एक्टिव स्टेट है। और पेप्सिन एंजाइम का आप जानते हैं फ़ंक्शन क्या होता है, डाइजेशन ऑफ प्रोटीन्स।
तो ये क्या करता है? प्रोटीन का डाइजेशन करता है। तो इस तरह एचसीएल का दो फ़ंक्शन हो गया। पहला function it kills the germs और सेकेंड फ़ंक्शन क्या होता है? It converts pepsinogen into pepsin और पेप्सिन एंजाइम क्या करता है? डाइजेशन ऑफ़ प्रोटीन का काम करता है। तो स्टमक में ये दोनों चीज़ें पाई जाती हैं। इसके बाद आगे की जो ऑर्गन्स हैं, जो फ़ंक्शंस हैं, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर।